कि नमश्कार मैं हूँ सुर्भी सिंग स्वागत है आपका हमारे चानल एक्स नाइन लाइफ पर जैसे कि आप सब जानते हैं कि आलिया भट ने अपने करियर की शर्वाद स्टिटेंट आफ दी इयर से की थी आपको पता है कि महिश भट ने सोनी राजदान से शादी की उसके बाद उनके घर में आलिया भट का जन हुआ लेकिन इससे पहले भी महिश भट ने कई शादिया की है आपको बता दे किससे पहले जब उन्होंने शादी की तो उनकी घर में पूजा भट का जन हुआ पूजा भट आलिया भट की सोतेली बहन है लेकिन कभी भी ऐसा लगा नह साथ बड़े ही प्यार से रहती हैं पूजा भट जिहां एज का बहुत डिफरेंस है दोनों के बीच में लेकिन ये कभी दिखाई नहीं देता क्योंकि वह अपनी बेटी की तरह ही आल्या भट को मानती हैं भले ही सौतेली भाई बहनों का रिस्ता हैं दोनों में लेकिन आपको पूता दे कि ये दुश्मनी इस तरह की देखी नहीं गई हमेशा इन दोनों के बीच में प्यार ही देखा गया है क्या कुछ हुआ इनके जिंदगी में और कैसे इन सौतेली बहनों का प्यार इतना ज़ादा हो गया इनके जिंदगी कैसे बीती बच्पन से लेकर अब तक इ आलिया लेक इंटर्वियो में बता था कि वो अपने पिता महिश भट के बेहत करीब है लेकिन अपने सीक्रेट्स वो अपने बहन को बताती है आलिया भट ने अनुपम खेर शो में बताया था कि वो अक्सर अपनी मा से लड़ाई किया करती थी आलिया बताती है कि मेरी अक्सर मेरी मासोनी राज़तान से जगड़ा होता रहता था कई बार चीजे जाता तेज हो जाती थी तो हमारी आवाज भी तेज हो जाती थी लेकिन मेरे पिता हमेशा मेरा ही पक्ष लेते हैं तो वो जगड़ा मुझे मुझसे शिफ्ट होकर उनके उपर चला जाता है मैं अपनी लाइफ के सीक्रेट किसी के साथ शेयर नहीं करती हूं पूजा के साथ हमारा रिष्टा बहुत करीबी हो गया है परिवार के रूप में हम लोगों के बहुत करीब आ गए हैं आलिया भट ने बताए कि लोग अकसर हमारे रिष्टे को लेकर चर्चा करते रहते हैं हम लोग सच में टाइम बिताते हैं अब हम लोग के बीच ऐसा कोई विवाद नहीं है पूजा भट तो वैसे भी मेरी बेस्ट फ्रेंड है मैं बहुत जादा चीज़ें उनके साथ शेयर करती हूँ मेरे पिता सबसे अच्छे है मैं तो चाहती हूँ कि वो मुझे किसी फिल्म में कास्ट करें उन्होंने इतनी हिट फिल्म में बनाई है लेकिन मेरे लियास तक इनकी एक भी फिल्म नहीं है मैं इस बाट कहते है कि जब पहली बार मैं ने देखा कि आलिया अपनी फिल्म में गाना गा रही है तो मैं हारान हो गया मुझे लगा कि ये लिपसंग कर रही है मुझे तो अभी तक लगता है कि ये गाना भी गा सकती है आलिया ने इसके जवाब में कहा कि मैंने किसी भी गाने को नहीं सीखा ऐसा भी कह सकते हैं कि जीन्स ही ऐसे हैं कि मुझे गाना गाना आ गया मैं तो इतनी सारी चीज़ अपने परवार में सीख जाती हूँ क्योंकि मेरे पता अगर कुछ भी फैसला करते हैं तो वो पूरा करते हैं मैं कभी कबार शिराब भी पी लेती हूँ कई बार तो ओवर भी हो जाता है जी हाँ तो आपको बदा दे कि अपरी बहन के साथ हो काफी अच्छा बांडर शियर करती है वहीं इस बात में कोई दोराएं नहीं है कि ब्रोकेन फैमली से गुजरने वाली फीलिंग ऐसी होती है जिस इस रब्दों में बया कर पाना किसी के लिए भी बहुत मुश्किल होता है बॉलिवर्ट गल्यारों में ऐसे कई परवार हैं जिनके बिंते बिगड़ते रिष्टों के बारे में जानने में हर किसी को बहुत दिल्चस्पी रहती है उनमें से एक आलिया भट की बड़ी बहन पूजा भट भी है जिन्होंने वक्त के साथ कदम कदम मिलाना सीखा है आपको बता दे कि आज पूजा भट के संबंद आलिया और उनकी मारसोनी राजदान से बहतर हो गए हो लेकिन एक समय ऐसा भी था जब उनसे बेंतहा नफरत भी करती थी लेकिन वो कहते हैं कि समय हर घा को ठीक कर देता है वैसे भी आलिया और पूजा का रिष्टा काफी अच्छा हो गया है कहने को तो पूजा आलिया और शाहीन सगी बहने नहीं हैं लेकिन इनकी बॉंडिंग हर रिष्टे से बढ़ कर है पूजा इस बात को समझती है कि परिवार में बड़े होने का असल मतलब किया है यही एक वज़ा भी है कि इस रिष्टे को लेकर काफी अंडिस्टैंडिंग है आलिया को ना केवल बड़ी बहन का प्यार और मार्क दर्शिन आक्टरस से मिलता है बलकि पूजा भी इस बात क ध्यान रखती है कि उनकी वज़े से कोई परिशानी ना हो जिसका सबसे बड़ा एक्जामपल तब देखने को मिलता है जब पूजा से रनवीर और आलिया भट के रिलेशन्शिप को सवाल पूछा गया था तरसल पूजा भट से जब एक इंटर्व्यू में आलिया के रिले हूँ जी हाँ वैसे भी वह काफी समझदार है मुझे लगता है कि यह उसका वक्त है हमें उन्हें उनकी लाइफ इंजॉई करने के लिए छोड़ देना चाहिए वह अपनी परसनल लाइफ में क्या कर रही है और क्या नहीं कर रही है वह पूरी तरह से उनकी प्रॉब्लम है हम फैसला करने वाले होते कौन है इस मामले को लेकर मेरा और मेरे पिता का अप्रोच अलग है हम हमेशा उनके साथ हैं यह सनिश्चित करने के लिए कि वह खुश हैं और सरक्षित दोनों हैं खैर पूजा इन बातों से इतना तो साफ कह रही थी कि वह पबलिक में ऐसा कुछ भी बोलने को तयार नहीं है जो उनके परिवार वालों के लिए परिशानियों का सबब बने वो समझती है कि अपनों को विश्वास दिलाना अपनों का विश्वास तोड़ना कितना दुखदाई होता है विश्वास एक मजबूत रिष्टे का वो पहलू है जो एक बार तू होना सही नहीं है पूजा चाती तो आलिया के बारे में कुछ ऐसा भी बता सकती थी जो इन दूनों मीडिया की सुर्खिया बनती लेकिन उन्हों ने ऐसा नहीं किया। वो जानती थी कि विश्वास का पुर्ण निर्मान होना कितना मुश्किल है। विश्वास घात के बाद किसी पर भी भरोसा करना बहुत मुश्किल हो जाता है। खास कर तब जब किसी को आपने ऐसा किया हो। पास्ट की कुछ ऐसी बातें अभी भी आपके जहन में जमी जमाई बैठी हो लेकिन इस दोरान ध्यान देने वाली बात ये है कि उस वेक्ति के साथ वर्तमान में आपके रिश्टे कैसे हैं आपको बता दे कि पूजा आलिया का रिश्टा भले ही उतार चड़ाओ से गुजरा हो लेकिन इनकी बांडिंग हर इंसान हर उस इंसान के लिए बड़ा सबक है जो आए दिन कहते फिरते हैं कि सोतेले रिश्टे में नफरत पैदा होने के बाद दोबारा प्यार नहीं हो सकता हम इस बात को मानते हैं कि ऐसा कोई भी रिश्टा को अपनाने में किसी के लिए आ जाता है यही एक वज़ा है कि पूजा अपनी दोनों बेहनों को कदम कदम पर गाइट करते चलती हैं आपको बता दे कि अपनों के साथ हमेशा मधूर में रिश्टे बनाने के लिए जरूरी है कि आप चीजों को आज के हिसाब से डील करें ना कि गुजरे वक्त में क्या करती हैं तो आपने देखिए अभाव और पूजा बहुत के रिश्ते के बारे में आपने जाना की कैसा बड़ताओ का था दोनों का एक दूसरे के साथ आपने जाना की बच्बन से दोनों की बंडिंग इंग कितनी स्ट्रॉंग रही है भले ही बहने रही हो लेकिन एक दूस कुछते हैं आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में आप हमें बता सकते हैं चुड़े रहिए हमारे साथ लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन दुपाना विलकुल नहीं